Hello everyone, this is Sachin Rana here, welcome to a new video. इस वीडियो के अंदर हम लोग बहुत सारे नेम रिएक्शंस करने वाले हैं, ठीक है, जो हमारे पास amines का ऑफिशियली लास्ट लेक्चर रहेगा, ठीक है। इसके अंदर हम लोग कवर करेंगे Kolbe Schmitt, उसके बाद Sandmeyer, Gattermann, Stephen, Bouveault, Blanc reduction and एक फाइनल एसिडिक रिडक्शन जो हम कवर अप करने वाले हैं, ठीक है। आपको समझ आ रहा है कि भयंकर इंपॉर्टेंट लेक्चर ये आपके पास रहेगा because इतने सारे नेम्ड रिएक्शंस आपके पास एक ही लेक्चर के अंदर हो रहे हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं, फिर Advanced के भी क्वेश्चंस करेंगे आज तो, बल्कि हम वन ऑफ द मोस्ट जो अच्छे Advanced के क्वेश्चंस हैं वो करने वाले हैं। amines का लास्ट लेक्चर है ये, फिर अगले लेक्चर से कार्बोनाइल ऑफिशियली स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको लग रहा होगा भाई Kolbe Schmitt तो मेरे भाई ऑफिशियली फिनॉल्स में आता है, तो आप amines में क्यों पढ़ा रहे हो? उसके पीछे भी रीजन होता है, रीजंस होते हैं हर चीज़ के पीछे, ठीक है। तो जब इसके ऊपर हम आएंगे तब आपको समझाएंगे। अभी स्टार्ट करते हैं Stephen Reduction के साथ। Stephen Reduction कहाँ पे यूज होता है, किसके लिए यूज होता है, वो हम समझते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं आपको बोलूं, एक एक चीज ध्यान से समझना। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बोला कि मैंने साइनाइड लिया, ठीक है, इसको अगर हम रिएक्ट करवाते हैं L I A L H four के साथ E T two O के अंदर, तो क्या बन रहा था? तो हमारे पास बन रहा था R C H two N H two, ये सभी को पता है। लेकिन Stephen Reduction यहां पे काम आता है कि हमें एक्चुअली पूरा रिडक्शन नहीं करवाना है। क्या नहीं करवाना है? पूरा रिडक्शन। जैसे L I L H four या H two, वो सब पूरा रिडक्शन कर रहे थे। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए इसका partial reduction, that is the most important thing. तो यहीं पे जो नेक्स्ट डाउट आता है वो आना चाहिए आपको कि भाई हम मोल्स लिमिट करके भी तो कर सकते थे ये, why do we need a separate name reaction for that? Because moles limit करना बस थियोरेटिकली आसान रहता है, लैब में आसान नहीं रहता, because measurement में दिक्कत हो सकती है, आपके इंस्ट्रूमेंट के अंदर गलती हो सकती है, ह्यूमन एरर तो ऑब्वियसली होता ही है, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से समझना क्या हो रहा है। पहले मैं आपको समरी बता रहा हूँ, फिर mechanism पे आ रहा हूँ। तो समरी देखिए ध्यान से, बहुत सिंपल है। हमारे पास एक साइनाइड दिया होगा, इसको हम रिएक्ट करवाते हैं, ऑफिशियली ये रिएजेंट है, that is S N C L two plus H C L. तो हमारे पास बन के आता है इमीन। क्या बोलते हैं इसको? इमीन। तो बेसिकली हम लोग साइनाइड या नाइट्राइल से चले गए हैं इमीन के ऊपर, इमीन के ऊपर, एंड फिर इसका हम लोग हाइड्रोलिसिस करते हैं एच थ्री ओ प्लस या इवन न्यूट्रल मीडियम में भी करवा दो तो भी चलेगा, लेकिन एसिडिक में बेटर रहेगा, उसका रीजन भी मैं बताऊंगा। जो फाइनल प्रोडक्ट बन के आता है वो बन के आता है एक एल्डिहाइड। ये इसका एक्चुअल यूज है, ये इसका एक्चुअल यूज है। समझ आ गया? समझ आ गया। अब चलते हैं इसके reaction mechanism के ऊपर। बहुत ही सिंपल सा mechanism है, ध्यान से एक बार समझ लो, because इसी का जो बड़ा भाई है Stephen का वो है ये जो हम पढ़ेंगे एसिडिक रिडक्शन वाला, ठीक है। तो दोनों भाई भाई हैं, तो ये समझ लिया तो ये बहुत आसान है, ऐसा है। क्वेश्चंस तो करवाएंगे ऑब्वियसली। तो S N C L two plus H C L में आपको क्या समझ आ रहा है, देखते देखते क्या फील आ रहा है। देखो जो एस एन है वो है प्लस टू के अंदर, एंड एस एन कितने तक जा सकता है क्या आपको पता है? वो हमारे पास प्लस फोर तक जा सकता है, प्लस फोर ये तो सभी को पता है ना। तो एस एन प्लस टू से प्लस फोर में जा सकता है, तो क्या बनेगा? तो S N C L four बन के आ जाएगा। बैलेंसिंग कर लेते हैं, बिल्कुल ध्यान से देखना। Two H C L, S N C L four बन गया, साथ में क्या बन रहा है? साथ में एच टू या टू एच जिसको मैं बोलूं वो बन रहा है नहीं बन रहा है? एच टू या टू एच हमारे पास बन रहा है। समझ आ गया है ना, सिंपल। अब जैसे टू एच बना या एच टू बना, एच टू ही लिख देता हूं because ऐसे आपको देखने की आदत नहीं होगी इसको, because वो नेसेंट की तरह भी ट्रीट कर सकते हैं हम। तो क्या होगा, तो साइनाइड आया, देखो है ना सिंपल। अब बोलेगा इससे सिंपल क्या हो सकता है, कुछ नहीं हो सकता। सिंपल सा एडिशन reaction फोर एमसीटीएस जैसे हम कर रहे थे, कहाँ पढ़ाया है ये? एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन्स में पढ़ाया गया कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन टाइप्स। तो यहां से बन के आ जाएगा इमाइन। समझ आ गया? तो यहां तक तो हम लोग पहुंच गए, इमाइन सिंपल, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। एक एच टू जनरेट होगा, वो पूरा यूज हो गया, एज सिंपल एज that. उसके बाद क्या है, ये इमाइन बना, उसके ऊपर हम करवा रहे हैं हाइड्रोलिसिस। क्या आपको याद है ग्रिग्नार्ड में मैंने आपको पढ़ाया था कार्बोनाइल लाइक कंपाउंड्स, वही तो है ये, कार्बोनाइल लाइक कंपाउंड्स ही है, डेल्टा माइनस डेल्टा प्लस। तो यहां पे सबसे पहले जो एसिडिक मीडियम में हम ले रहे हैं हाइड्रोलिसिस, वो H plus आया, बस प्रोटोनेशन कर दिया। प्रोटोनेशन करने से होगा क्या, ये और ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बन रहा है ना। अब समझ आ रहा है क्यों हम एसिडिक मीडियम में लेना प्रेफर करेंगे, because protonation के बाद वो और ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बन रहा है, इसलिए हम प्रोटोनेशन करवा रहे हैं। As simple as that, simple AF. उसके बाद क्या होगा, वाटर आया, वाटर ने हमला किया इधर से इधर। क्या दिख रहा है आपको? बार बार यही चीज दिखती है ऑर्गेनिक में कि एक कार्बन के ऊपर, एक कार्बन के ऊपर OH है, NH है, तो क्या हो जाएगा, कुछ रिमूवल होगा। बट उससे पहले आपको समझ आ रहा है कि यहां पे एक बेस एसिड, एक एसिड बेस reaction होना चाहिए। तो सिंपल सा एसिड बेस reaction हो गया। तो उसके बाद बन रहा है एक कार्बन के ऊपर OH, and a very good a very good leaving group. बस इसको लेके निकल गया। और जैसे इसको लेके निकला तो क्या बना, तो हमारे पास बन के आ जाएगा एक एल्डिहाइड, हमारे पास बन के आ जाएगा एक एल्डिहाइड। तो बेसिकली Stephen Reduction क्या है, it is nothing but a partial reduction. Partial reduction समझ आ रहा है ना क्यों, बिकॉज अमीन नहीं बन रहा है, तो बस पार्शियली रिड्यूस करवाया हमने एक साइनाइड को या नाइट्राइल को, तो हमारे पास बनता है इमीन, उसका हाइड्रोलिसिस करवाया तो बनता है aldehyde. Please keep this, keep this in your mind. लिख लीजिए इसको जल्दी से, लिख लीजिए इसको जल्दी से पॉज करके। बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल, बहुत ही ज़्यादा सिंपल, ठीक है। अब चलते हैं आगे, आइए लीजिए कुछ क्वेश्चंस करवाते हैं, करिए ट्राई। बहुत सिंपल, आप बोलोगे भाई क्या है ये सब, करवाना पड़ता है, क्या करें, बस दिमाग क्लियर हो जाएगा। S N C L two plus H C L किया तो क्या हो जाएगा, तो हमारे पास एक इमीन बन के आ जाएगा। इसमें कुछ वेरिएशन पॉसिबल ही नहीं है ना, लिटरली पॉसिबल नहीं है, ठीक है। ये बन गया, फिर हाइड्रोलिसिस करवा दिया। देखो हाइड्रोलिसिस शॉर्ट में आप ऐसे भी करवा सकते हो जो मैं अब दिखा रहा हूँ, that is O and H two. तो यहाँ से बस मैं ये सिखाना चाह रहा था कि कोई चेंज नहीं हो रहा है कॉन्फ़िगरेशन में, जैसे इस मॉलिक्यूल में आपको दिखाई दे रहा है। तो एक कार्बोनाइल प्रिपरेशन मेथड भी आप इसको बोल सकते हो। तो लिटरली इसको किसी भी चैप्टर में पढ़ा सकते हैं, समझ आ रहा है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि पूरी ऑर्गेनिक जो है वो एक ही चैप्टर है, बिकॉज ये ऑफिशियली आपको दिख रहा है कि amines में भी हो सकता है, कार्बोनाइल्स में भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, रिडक्शन में भी हो सकता है, ठीक है। इसलिए एक चैप्टर है बस पूरा। ओके, यहाँ पे क्या हो जाएगा फाइनल प्रोडक्ट, जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा, एटलीस्ट एक बार पूरा mechanism कर लेना, mechanism तो है ही नहीं है, फर्जीवाड़ा ही बोलो आप, ठीक है। सिंपल सा तो है, एच टू जनरेट किया, रिएक्ट किया, हो गया पूरा। ओके, हाँ अगले में आते हैं। जैसे मैंने आपको होमवर्क दिया था जो एम एस चौहान से भी, जो अभी पिछले दिन दिया था ना, तो वहां पे आपने देखा होगा कि पहला ही क्वेश्चन शायद दिया था जहाँ पे पी सी एल फाइव था, ठीक है। तो मैंने पी सी एल थ्री लिया समझाने के लिए। तो क्या होता था पी सी एल थ्री के साथ, याद आ रहा है नहीं आ रहा है? मैंने आपको haloalkanes and haloarene chapter में ढंग से पढ़ाया था, अमाइड वाला सिलसिला। तो कैसे सोचा था हमने? सोचा नहीं था, एक्चुअल mechanism में ये था कि इसके वेकेंट ऑर्बिटल में हमला हो जाता है इसकी लोन पेयर का। लेकिन शॉर्ट में क्या सोचते थे हम कि एक कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड ओ मतलब दो ओ एच, तो दोनों ओ एच को मैंने रिप्लेस कर दिया पी सी एल थ्री के सी एल के द्वारा, तो हमारे पास क्या बनेगा, ध्यान से देखिए, ये बस सोचने का तरीका था। बनेगा नहीं बनेगा बताइए?
उसके बाद H भी है, Cl भी है, लीविंग ग्रुप है, HCl हटा दिया, तो यहां से एक्चुअली साइनाइड बन के आ जाएगा। ये समझाने का तरीका एक्चुअल में क्या होगा ना यार, वही ना सेम चीज कि लोन पेयर है, लीविंग ग्रुप है, हमेशा की तरह लीव करेगा, बस वही सेम चीज, ठीक है। तो साइनाइड बन गया फर्स्ट स्टेप के बाद। उसके बाद S N C L two plus H C L, cyanide से इमीन बनेगा, इमीन का हाइड्रोलिसिस किया गया है न्यूट्रल मीडियम के अंदर, तो यहां पे बन के आ जाएगा बेंजल्डिहाइड। क्या बन जाएगा मेरे भाई? बेंजल्डिहाइड। सिंपल है या नहीं ये बताइए, सिंपल है या नहीं? इससे सिंपल कुछ नहीं है, इससे सिंपल कुछ नहीं है, ठीक है। आगे चले, आगे चलते, पॉज करके लिख लीजिए। क्वेश्चन को ध्यान से देखिए प्लीज, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, जानबूझ के लेके आए because लोग इसमें धोखा खाते हैं। यहाँ पे S N H C L है, this is not S N C L two plus H C L, this is not S N C L two plus H C L, ठीक है। इसका मतलब ये Stephen Reduction नहीं है, पहली चीज तो दिमाग में क्लियर होनी चाहिए, this is not Stephen reduction. Why? Because logically समझो, यहां पे S N C L two था तो हमारे पास एक लिमिटेशन थी कि एक प्लस टू से प्लस फोर तक ही जा पाएगा, सिंपल है ना, प्लस टू से प्लस फोर तक ही जा पाएगा मेरे भाई। लेकिन लेकिन यहां पे वो असुविधा नहीं है because वो लिटरली जीरो पे है, लिटरली जीरो पे है। इसका मतलब क्या है कि उसके पास पोटेंशियल है कहां तक जाने का, प्लस फोर तक। तो मेरे भाई वो प्लस फोर तक जा सकता है। अब समझ आ रहा है क्या खेल चलेगा। S N C L four बनेगा, पहले तो वो बैलेंस कर लेते हैं, ये होगा तो चार एच सी एल बनेंगे, है ना, बैलेंस करते करते। इसका मतलब टू एच टू रिलीज होगा, वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहां पे आपके पास टू एच टू रिलीज हो रहा है, not one H two, very important, ठीक है। यही जो हम पढ़ेंगे एसिडिक मीडियम में रिडक्शन जब मैं पढ़ाऊंगा तो ये सेम एजेंट आएगा वहां पे, ठीक है। तो उसका बस मैंने आपको हिंट अभी दे दिया because अभी बस मैं आपको मिक्स करवाना चाहता था कि दोनों में डिफरेंस है। ओके, मुद्दे पे आते हैं। तो टू एच टू है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो साइनाइड है उसमें दो बार एच टू हमला कर सकता है। तो मेरे भाई जैसे दो बार हमला किया, एक बार इमीन बना और इमीन के बाद क्या बन जाएगा, अमीन बन जाएगा। तो यहां पे आपके पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा एक अमीन। पहली चीज तो ये आपके दिमाग में क्लियर रहनी चाहिए। समझ आ गया दोनों के बीच का डिफरेंस? बहुत बारीक सा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का डिफरेंस है, प्लीज उसको दिमाग में रखना, बिकॉज सेम क्वेश्चन में हम अलग-अलग प्रोडक्ट्स बना सकते हैं इस लिमिटेशन की वजह से। C H three I X S, क्या मुझे ये आपको बताने की जरूरत है कौन सा reaction है? कौन सा reaction है? Hoffmann एग्जॉस्टिव मिथाइलेशन। अगर आपको याद हो, ये हमने आपको ई टू एलिमिनेशन वाले लेक्चर में पढ़ाया है। अगर आपने नहीं पढ़ा तो लिंक इन द डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका। इसमें हमने इवन I N C H O वाले क्वेश्चंस भी किए थे, I N C H O level तक हमने वहां पे क्वेश्चंस भी किए थे, ठीक है। तो ये तो कुछ भी नहीं है उसके सामने, ये तो कुछ भी नहीं है उसके सामने। तो यहाँ पे क्या बनेगा? बी एस एन टू हो जाएगा। एस एन टू होगा या नहीं होगा? कितनी बार होगा? तीन बार हो जाएगा। समझ रहा ना कैसे होगा एस एन टू, ऐसे करके, ठीक है, इस प्रकार से। तो यहां से बन जाएगा C H two N quaternary ammonium salt, फिर आएगा ए जी ओ एच, एक बेस आएगा, एच मतलब hoffmann, तो लिटरली नाम में hoffmann है, तो लीस्ट स्टेबल प्रोडक्ट बनाने का है, तो बस जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा, है ना। ये लीस्ट स्टेबल ही है, बल्कि क्या हमारे पास कोई और ऑप्शन था भी नहीं, बस एक ही ऑप्शन था, यही ऑप्शन है ना, यही बीटा पे प्रेजेंट है, ये अल्फा पोजीशन है, ये बीटा पोजीशन, तो बस ये बन के आ जाएगा option number, answer number C. Simple simple, लिख लीजिए प्लीज जल्दी से लिख लीजिए। तो डिफरेंस समझ आ रहा है? डिफरेंस समझ आ रहा है? ये दोनों बस भाई भाई हैं, these are two brothers, but इतना सा डिफरेंस है कि यहाँ पे आपके पास प्लस टू से प्लस फोर पे है जो नेम्ड reaction है, जो अननेम्ड reaction है वहां पे हमारे पास बस नॉर्मल सा जीरो से प्लस फोर पे है। That is the difference which must be clear in your mind. इसको लिख लो कहीं पे अगर आपको लगता है कि आप इसको भूल जाओगे, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, पॉज करके लिख लीजिए, हेडिंग डाल लीजिए, Kolbe Schmitt reaction, Kolbe Schmitt reaction. Again again a very easy reaction, very easy. Once again एक चीज बताना चाहता हूं मैं, ऑफिशियली ये फिनॉल्स में है, लेकिन मैं amines में क्यों पढ़ाता हूँ, इसके पीछे रीजन है जो समझ आएगा आपको, बिकॉज मैं कार्बाइल अमीन में इसमें फंसाना चाह रहा हूँ आपको इसके साथ, ठीक है, बिकॉज दोनों के रिएजेंट्स ऑलमोस्ट सिमिलर दिखते हैं, तो लोगों को लगता है कि शायद सेम आंसर बने, इसलिए ऐसा नहीं होता है, मैं फंसाने के लिए इधर पढ़ाता हूँ मैं। ओके, मुद्दे पे आते हैं, अभी लिखो मत, एक बार समझ लो, बिकॉज पहले मैं mechanism पे जाना चाहूंगा। बेसिकली होता क्या है, क्या मैं आपको पहले समरी बता दूं, समरी बता दूं, समरी देख लीजिए, ताकि मुझे पता है कि आधे लोग तो समरी से ही डिराइव कर लेंगे क्या होने वाला है, लेकिन लेकिन मैं आपको बता देता हूँ एक चीज ध्यान से समझना।
ये वन ऑफ दोज रिएक्शंस हैं पूरे सिलेबस में जहां पे थ्योरी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन से। वंस अगेन ये वन ऑफ दोज रिएक्शंस है जहां पे थ्योरी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन से। ठीक है, mechanism पे तो ध्यान देना ही है, लेकिन साथ में जब मैं थ्योरी बताऊंगा ना तब और अल्ट्रा अच्छे तरीके से ध्यान देना है। ओके, समरी देख लीजिए, इसको लिखिए मत, एक बार समझ लीजिए क्या हो रहा है, फिर मैं mechanism पे आऊंगा। जब मैं mechanism बताऊंगा उसमें बहुत बारीक बारीक चीजें हैं, प्लीज, ठीक है, प्लीज ध्यान से समझना इसको, बिकॉज हाइड्रोजन ड्यूटेरियम बहुत चीजों में मैं इसमें फंसा सकता हूं आपको, सिर्फ बेसिस में ही नहीं बल्कि मैं एच डी टी में भी फंसा सकते हैं। ओके, मुद्दे पे आते हैं। अच्छा, के ओ एच के बाद फिर हमने हाइड्रोलिसिस भी किया है, तो ओके, अब समझे, थोड़ा बहुत फील आ रहा है आपको कि क्या होने वाला है mechanism, मतलब समरी देख के। अब इसका थोड़ा सा हम mechanism एक बार देख लेते हैं, ठीक है। mechanism लिखना मत प्लीज, समझ लो यार, समझ लो, समझ लो mechanism को, नेम्ड रिएक्शंस हैं ये सब। KOH क्या है? बेस। बेस का काम क्या है? रिएक्ट करना एसिड के साथ। एसिड क्या है? फिनॉल। फिनॉल के जिसे हम बोलते भी ना कार्बोलिक एसिड होता है, एनसीईआरटी में भी लिखा है। तो प्लस KOH हुआ, एक सिंपल सा जो हम बचपन से पढ़ रहे हैं, एसिड बेस reaction हो जाएगा, एसिड बेस reaction हो जाएगा। करवाइए, जैसे मैं लेक्चर बनाऊंगा ना उसके बाद मुझे एक बर्थडे पार्टी में भी जाना है, ठीक है। ये बन जाएगा O माइनस के प्लस। अब ये स्टेबल है या नहीं वो तो आपको समझ आ रहा है कि स्टेबल है बिकॉज रेजोनेंस में है। आगे बढ़ने से पहले कुछ चीजें जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ रफ वर्क में। मेरे पास C माइनस है, O माइनस है, दोनों में से बेटर न्यूक्लियोफाइल कौन सा है आपके हिसाब से? Logically C minus better nucleophile है ना। न्यूक्लियोफिलिसिटी मींस स्पीड, काइनेटिक्स, तो कौन जल्दी हमला करेगा? जो कम स्टेबल होगा। O माइनस ज्यादा स्टेबल है, इसलिए C माइनस बेटर न्यूक्लियोफाइल बन के आ जाएगा सेम कंडीशंस में, ठीक है। तो यहाँ पे O माइनस है, हमें बनाना पड़ेगा C माइनस। C माइनस बनता कैसे है, ध्यान से देखिए। तो बस हमने रेजोनेंस किया, बना नहीं बना बताइए? बिल्कुल बना, क्यों नहीं बना? एक बार रेजोनेंस किया तो यही जो माइनस है वो पैरा पे भी जा सकता है। ये तो समझ आ रहा है, तो कुछ भी मतलब डिफिकल्ट नहीं लग रहा है ना, सिंपल सा है, कोई इसमें नो हार्म नो फाउल। आगे बढ़ते हैं। एक चीज मुझे बताइए सोच के लॉजिकली कि यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल तो हमें समझ आ गया क्या है न्यूक्लियोफाइल, बट इलेक्ट्रोफाइल क्या होगा? CO2। क्या आपके हिसाब से CO2 एक अच्छा न्यूक्लियोफाइल, अच्छा इलेक्ट्रोफाइल है या एक वीक इलेक्ट्रोफाइल है? It is a very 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 weak electrophile. समझ आ रहा है क्यों? CO2 is a weak electrophile. ये मैंने आपको ग्रिग्नार्ड के टाइम पे बताया था, बट अगर आप वापस समझना चाहो तो आपको दिख ही रहा है कि यहाँ पे आपके पास जो CO2 है, डाइपोल मोमेंट कैंसिल कर रहा है ना, इसलिए वहां पे जो आप सोच रहे हो नेट में प्लस है, वो बस डेल्टा प्लस है, ठीक है, कम प्लस है वो, because वो कैंसिल हो रहा है, ऐसे खींच रहा है वो दोनों तरफ से, इसलिए ये एक वीक इलेक्ट्रोफाइल है। तो वीक इलेक्ट्रोफाइल है इसलिए हमें ये सब करवाना पड़ रहा है, ये मेहनत करनी पड़ रही है, सी माइनस पे लेके जाना पड़ रहा है, ठीक है। तो क्या होगा देखिए, तो हमारे पास ये है, माइनस है, इसने CO2 के ऊपर हमला किया। मैं आपको ऑर्थो वाला दिखा दूंगा, पैरा वाले में सेम होगा। हमला किया, क्या बनेगा? पूरे ऑर्गेनिक की समरी ये है या नहीं है कि बस कोई इलेक्ट्रोफाइल है, कोई न्यूक्लियोफाइल है, हमला हो जाएगा। Let him cook, let him cook. But जब ये कुक कर रहा था तब आपने देखा कि not everything is okay for this benzene. Cook करते करते इसकी एरोमेटिसिटी चली गई मेरे भाई, कुक करते करते इसकी एरोमेटिसिटी चली गई। तो क्या करना पड़ेगा? ये एरोमेटिसिटी मुझे वापस दे दे ठाकुर। तो क्या होगा मेरे भाई, दिखा या नहीं दिखा क्या होने वाला है? एक एसिड बेस reaction होगा। वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज अंडरस्टैंड। ये एसिड बेस reaction करेगा KOH के साथ। मैंने आपको क्या बताया है, आप benzene की एरोमेटिसिटी के साथ तब तक खेल सकते हो जब तक हम उसको सूत समेत वापस कर सके। तो यहां पे सूत ये है, ठीक है, उसके समेत हमने वापस करनी है। कैसे होगा? एसिड बेस reaction होगा या नहीं होगा? बिल्कुल बारीक बारीक चीजों पे ध्यान दो, because hydrogen deuterium लगा के मैं बहुत अच्छा क्वेश्चन बना सकते हैं हम इसके अंदर। ये बन गया, रेजोनेंस करेगा, O माइनस बनेगा। उसके बाद हमने क्या करवा दिया, मतलब वाटर के साथ रिएक्ट करवा दिया, या जिसको हम प्रोफेशनल लैंग्वेज में एसिडिफिकेशन बोलते हैं, करवाइए एसिडिफिकेशन। तो बस जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो बन के आ जाएगा ये, ठीक है। ये हो गया ऑर्थो वाली साइड से। अगर मैं सेम चीज पैरा वाली साइड से करवा दूं, ऐसे ऐसे कर देता हूं, सेम स्टेप्स जो आप एज अ होमवर्क ट्राई करिए, तो आपके पास बन के आ जाएगा ये। समझ आ गया mechanism? These are the final products. लिख लीजिए प्लीज जल्दी से, लिख लीजिए प्लीज जल्दी से, ठीक है। तो क्या आपको समझ आ रहा है कि ऑर्थो एवं पैरा दोनों बनाए जा सकते हैं? अच्छा, इसको क्या बोलते हैं हम? ये कॉमन नेम भी बड़ा फेमस है, salicylic acid, very popular compound, salicylic acid है ना, सैलिसिलिक एसिड। लिख लीजिए प्लीज इसको जल्दी से, ऑर्थो वाला है ये, लिख लीजिए जल्दी से, लिख लीजिए।
अब आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं, ठीक है। तो आपको समझ आ रहा है कि कुछ ज़्यादा वेरिएशन पॉसिबल है नहीं, मैं क्वेश्चंस कराऊंगा, उसे चिंता मत करो, लेकिन इसमें ज़्यादा वेरिएशन बिल्कुल नहीं है क्वेश्चंस में। जो वेरिएशंस आएगा वो आएगा थ्योरी में, जो वेरिएशन आएगा वो आएगा थ्योरी में, ठीक है। तो चलते सबसे पहले थ्योरी के ऊपर। अच्छा देखो, अब इसमें और अच्छे क्वेश्चन कैसे बना सकते हैं, प्लीज अंडरस्टैंड। जैसे कि मैंने हाइड्रोलिसिस किया तो जो दोनों H आ रहा है वो उस वाटर से आ रहा है या एसिडिफिकेशन के टाइम पे आ रहा है। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे H2O की जगह D2O लेता तो दोनों जगह D एवं D आता, डबल D, ठीक है। तो यहाँ पे भी D, यहाँ पे भी D आता, लेकिन सिंस हमने H लिया है, H2O लिया है, इसलिए यहाँ पे आपके पास H एवं H आ रहा है। ये चीज भी आपके दिमाग में रहनी चाहिए, ठीक है। लिख लीजिए जल्दी से, लिख लीजिए। अब चलते हैं इसकी थ्योरी के ऊपर। थ्योरी में आपको मजा आएगा, ठीक है, थ्योरी में इसमें मजा आएगा, ठीक है, एंड वही इंपॉर्टेंट है। ओके, हेडिंग डाल लीजिए, पॉज करके लिख लिया होगा आई होप। हेडिंग डाल लीजिए थ्योरी। क्वेश्चंस बहुत आसान है इसके। थ्योरी हमारे पास है जिसमें मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि क्वेश्चंस आए, वरना जो क्वेश्चंस ऐसे हैं ऑर्गेनिक के पॉइंट ऑफ व्यू से वो आसान है। लिखिए, the major product of the major product of the Kolbe Schmitt reaction, the major product of the Kolbe Schmitt reaction depends on the temperature conditions, depends on the major product of the Kolbe Schmitt reaction depends on the temperature conditions. Not just temperature, it also depends on the base used. वो भी बताऊंगा मैं आपको, पहले टेम्परेचर समझ लेते हैं। On the temperature conditions. Second point लिखिए, सेकंड पॉइंट, तो क्या-क्या टेम्परेचर का वेरिएशन हम देखेंगे वो लिखते हैं। देखो दो वेरिएबल है ना, एक है बेस एक है टेम्परेचर। तो जब मैं एक वेरिएबल को ऑब्जर्व करता हूँ, जैसे साइंस में ये तो होता है, एक को ऑब्जर्व करेंगे तो दूसरे को कांस्टेंट रखते हैं, वही होता है ना, दूसरे को ऑब्जर्व करेंगे तो पहले को कांस्टेंट रखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बेस को कांस्टेंट रखते हैं, आइए फिर टेम्परेचर को कांस्टेंट रख के देखेंगे। तो ऐसे लिखिए, for KOH, for KOH, for KOH लिखिए नंबर वन इसके अंदर, if the temperature is less than equal to 60 degree Celsius, if the temperature is less than equal to 60 degree Celsius, condition number one. Condition number two, एक बार लिख लो मतलब ऐसे करके, फिर मैं बताता हूँ क्या हो रहा है। Temperature belongs from 60 degree Celsius to 160 degree Celsius, 160।
ऐसा, ठीक है। दूसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन लिखो मत अभी, एक बार समझ लो इसमें क्या होने वाला है, बिकॉज ये इसके ऊपर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि फ्यूचर में क्वेश्चन आएगा ही आएगा, बिकॉज यही इंटरेस्टिंग चीज़ है। अब आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ समझो कि जो मैंने यहाँ पे K प्लस लिया है, जो हमारे पास K प्लस है, जैसे मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँ आपको, इस वाले मॉलिक्यूल की मैं बात कर रहा हूँ, जैसे माइनस अपन K प्लस लेते हैं ना, जब मैंने रेजोनेंस किया इसमें, रेजोनेंस करवाइए तो क्या बन रहा होगा, ध्यान से देखना, इसी में सब छुपा हुआ है, इसी पेज पे सारे राज हैं। ऐसा कुछ मॉलिक्यूल है या नहीं है? तो साथ में जो K प्लस है वो चिलेशन कर रहा है। कैसे देखो, देखना ध्यान से, बहुत स्टेबल चिलेशन है। देखो वन टू थ्री फोर फाइव, समझ आ रहा है? इट इज फॉलोइंग चिलेशन मतलब क्या, ring formation. It likes to chill, ठीक है। जो पोटेशियम है वो चिल कर रहा है चिलेशन बना के। देखो ना, अब वो डबल ओके है, ओके एवं ओके, डबल ओके, तो वो क्यों ऐसी सिचुएशन में नहीं रहना चाहेगा? इसीलिए, इसीलिए बाय डिफॉल्ट हम ऑर्थो प्रोडक्ट को ही मेजर मानते हैं, अगर कुछ भी कुछ भी मेंशन ना हो। क्यों? बिकॉज यहां पे आपके पास चिलेशन पॉसिबल है, चिलेशन, बिकॉज एक सिक्स मेंबर्ड रिंग बन के आ रही है चिलेशन के टाइम पे, तो पोटेशियम आराम से चिल कर रहा है, आराम से चिल कर रहा है, ठीक है, चिल कर रहा है। लेकिन फिर क्या हुआ, फिर हमने टेम्परेचर को लेके आए, मतलब हम एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, ये पोटेशियम हवा में उछल रहा था, भाई मैं तो चिल हूं, मैं तो चिल हूं, पॉपकॉर्न की तरह। तो फिर हमने नीचे से टेम्परेचर बढ़ाया, हम आए, हमने बोला सब पोटेशियम टेम्परेचर बढ़ाया, तो अब फर्क पड़ेगा मेरे भाई, अब फर्क पड़ेगा, ठीक है। क्या फर्क पड़ेगा एक बार लिख लो पहले। यहाँ पे, यहाँ पे आपके पास para is the major product. अरे भाई साहब, temperature is less than 60 degree Celsius, तो para is the major product. क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है समझना, देखो बहुत सिंपल सा लॉजिक है। देखिए ये हमारे पास एक, देखो कितना बारीक है ना, कितनी बारीक बारीक चीजें जो इग्नोर्ड है। ये हमारे पास एक वीक इलेक्ट्रोफाइल है, वीक इलेक्ट्रोफाइल है, इसका मतलब उस सिस्टम में अगर मुझे एनर्जी देनी है, उस सिस्टम में अगर मुझे reaction करवाना है, सॉरी, मुझे एनर्जी देनी पड़ेगी बिकॉज ये वीक है, तो मुझे ज़बरदस्ती, जैसे होता है ना एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन, ठीक है, तो वहां पे सिंस ये वीक है एंड ऑर्थो पे ज़्यादा क्राउडिंग होती है, तो लेस टेम्परेचर पे हमारे पास पैरा मेजर बन के आ जाता है, बिकॉज उतना एफिशिएंट हमला नहीं हो पाता CO2 के साथ। लॉजिकल है ना, ऊपर क्राउडिंग ज़्यादा, नीचे क्राउडिंग कम है, तो नीचे क्राउडिंग कम है तो वहां पे जल्दी हमला होगा, तो लेस एनर्जी पे वो बन के आ जाएगा। Simple as simple as that, ठीक है। दूसरा, अब चिलेशन हो पा रहा है, अब चिलेशन हो पा रहा है बिल्कुल ढंग से, फिजिबल टेम्परेचर भी है, CO2 भी एक्टिवेटेड है हमला लेने के लिए अपने ऊपर, बिकॉज हमने एक्टिवेशन एनर्जी बढ़ा दी है। तो अब मेरे भाई जो ऑर्थो है वो मेजर बन के आ जाएगा पैरा से, ortho will be more than para. अच्छा, अब टेम्परेचर और बढ़ा दिया, ठीक है, ना हम गए थे पोटेशियम के पास, हमने और बढ़ाया, अब चिलेशन बच ही नहीं पाएगा ना, बिकॉज लॉजिकली समझो अगर मैं टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई कर दूं तो ये टिक नहीं पाएगा, टिक नहीं पाएगा बिकॉज ये कोई प्रॉपर बॉन्ड्स थोड़ी हैं, ठीक है, प्रॉपर बॉन्ड्स थोड़ी, बस एक नॉर्मल सा इंटरेक्शन हो रहा है, मतलब ऑलरेडी वीकर है, इसलिए यहाँ पे जो मेजर प्रोडक्ट बनेगा वो वंस अगेन पैरा बन के आ जाएगा। मजा आया नहीं आया बताइए? वंस अगेन पैरा बन के आ जाएगा, क्यों? बिकॉज चिलेशन टूट गया, चिलेशन टूट गया, ठीक है। इसलिए बोलते हैं अगर आप लाइफ में एक लोअर लेवल पे भी हो तो भी ज़मीन पे रहिए, हायर लेवल पे भी हो तो भी ज़मीन पे रहिए, ठीक है, आराम से नीचे आ सकते हैं। देखो चिल कर रहा था ना, आगे टेम्परेचर बढ़ा दिया, मुश्किलें बढ़ा दी तो फट गया। ऐसा लिख लीजिए भाई जल्दी से, लिख लीजिए भाई जल्दी से, सिंपल सिंपल, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं इसके लास्ट थ्योरेटिकल पॉइंट के ऊपर, आइए थर्ड थर्ड थ्योरेटिकल पॉइंट। देखो अभी हमने क्या फिक्स किया, अभी हमने बेस फिक्स किया, अब हम फिक्स कर लेंगे टेम्परेचर को, तो ही तो वेरिएबल है ना मेरे भाई। तो लिखिए, तो एट 50 डिग्री सेल्सियस, एट 50 डिग्री सेल्सियस, इसका बहुत स्टैंडर्ड डाटा है, अगर आप अच्छे टीचर से पढ़ते हो तो आपको यही डाटा दिया होगा, ठीक है, इतना ही स्टैंडर्ड डाटा है। तो एट 50 डिग्री सेल्सियस अब हम, अब हम बेस को चेंज करेंगे। क्या चेंज करेंगे? बेस को चेंज करेंगे, ठीक है। तो बेबी को बेस नहीं पसंद है, बेसिस पसंद है अब, ठीक है, प्लूरल, ध्यान से देखिए। तो जो नंबर वन बेस हम लोग लेना चाहेंगे वो है KOH, जो नंबर टू बेस चाहिए वो है NaOH, जो नंबर थ्री बेस हमें चाहिए वो है LiOH। तो इन तीन बेसिस का हम लोग ऑब्जर्वेशन करना चाहेंगे। तो बिल्कुल ध्यान से स्क्रीन के ऊपर देखिए। अगर मैं KOH की बात करूं तो वहां पे तो हमें समझ आ रहा था कि para is more than ortho, ये तो मैंने आपको पिछले पेज पे बताया। अगर मैं NaOH की बात करता हूं तो वहां पे ortho is more than para and LiOH में para is more than ortho. अब आप बोलोगे भाई ऐसा क्यों, समझाइए, समझाइए हमें ध्यान से, देखिए ध्यान से समझिए। सबसे पहले कौन सा ले लूँ मैं, LiOH ले लेते हैं। क्या आपको याद है आपने इनऑर्गेनिक में एक चीज़ पढ़ी होगी जिसका नाम है हाइड्रेशन स्फेयर या हाइड्रेटेड रेडियाई या हाइड्रेशन रेडियाई या energy of hydration, periodic properties एवं क्या बोलते हैं उसको, केमिकल बॉन्डिंग में ये चीज़ पढ़ाई जाती है, ठीक है। तो अगर मैं LiOH लेता हूँ तो सिंपल सा फंडा ना, Li का साइज छोटा है, Na का साइज बड़ा है, ठीक है। Li का साइज ये है ना, फॉर एग्जाम्पल Na का ये है। अगर मैं सिर्फ प्योरली एटम की बात करूं तो ये है, लेकिन अगर मैं पानी भेज दूं तो ये छोटू है ना, तो इसके अराउंड में ज्यादा पानी ले सकता हूं, लेकिन ये सिंस बड़े साइज का है, इसके अराउंड कम पानी आएगा। समझ आया नहीं आया? इसके अराउंड मेरे भाई ज्यादा पानी आएगा, इसके अराउंड कम पानी आएगा। तो यहां पे जो हाइड्रेशन रेडियाई का स्फेयर का जो बनेगा, लेट मी से ब्लू कलर में बना देते हैं ऐसा कुछ, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसा। फील आया या नहीं आया? वैसे वैसे आपको पता ही है इसमें फील बिल की क्या बात कर रहा हूं मैं। Li plus है, Na plus है, तो हाइड्रेटेड स्फीयर में जो Li का साइज है वो ज्यादा है, वो ज्यादा है। समझ आ गया ना क्यों? बिकॉज ज्यादा पानी अराउंड आएगा। इसका मतलब क्या, अब इसका मतलब समझते हैं, ध्यान से देखिए। तो जब मैं NaOH ले रहा हूं तो NaOH, NaOH इधर ध्यान से देखना, इसे भी कॉपी पेस्ट करता हूं, इधर आराम से फिट हो सकता है ना, NaOH इधर आराम से Na प्लस सॉरी फिट हो सकता है, फिट हो सकता है, तो वो फिट हो जाएगा, वो फिट हो जाएगा। लेकिन जो लिथियम है उसका साइज बड़ा है, लिथियम का साइज बड़ा है, तो वो यहां पे जाके फिट नहीं हो पाएगा, फिट नहीं हो पाएगा। आ गया फील या नहीं आया? ठीक है, Li का साइज छोटा है तो यहाँ पे बैठ सकता है, लिथियम का साइज बड़ा है तो वो फिट नहीं हो पाएगा। इसीलिए इस केस में जो सोडियम वाला केस है वहां पे हमारे पास ऑर्थो मेजर बनता है, वेयर एज LiOH में पैरा मेजर बनता है। रीजन आपके सामने इनऑर्गेनिक का हाइड्रेशन स्फीयर। लिख लीजिए भाई जल्दी से, लिख लीजिए भाई जल्दी से, ठीक है। इसमें मैं आपको क्या बताऊं, इसमें ये आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो ना, हाइड्रेशन स्फीयर, Li छोटा है, वैसे आप इनऑर्गेनिक में पढ़ चुके हो ये, ठीक है, कोई हाई फाई चीज़ नहीं बताइए, बिल्कुल पीरियोडिक प्रॉपर्टीज वाली चीज़ बताइए। लिख लीजिए भाई।
लिख लीजिए, ठीक है। चले आगे, फिर आगे चलें, थोड़े क्वेश्चंस करवा देते हैं, दिखा देते हैं क्या है इसमें। आइए, हाँ, ये जो है ये एज अ सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको होमवर्क दिया जा रहा है। इसका आंसर मैं आपको टेलीग्राम पे जरूर भिजवाऊंगा। आगे कंटिन्यू करते हैं, एक बार इसको लिख लेना या स्क्रीनशॉट ले लो, इसका आंसर टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा खासा रिवीजन हो जाएगा इसमें आपके कुछ कुछ चीज़ों का। हाँ, अब एक चीज़ आपको समझ आ रही है कि मैंने यहीं पे क्यों पढ़ाया, बिकॉज ये जो सेम रिएजेंट है आपको कार्बाइल अमीन के टाइम पे भी दिखता है ना, सेम प्रकार, सेम तो नहीं होता है लेकिन C H C L three होता है, लेकिन सेम प्रकार का, इसलिए मैं इसको अमीन चैप्टर में फंसा पढ़ाता हूँ ताकि आप इसमें फंस सको, ताकि आप इसमें फंस सको, ठीक है। एक कोई चुन्नू सा क्वेश्चन मैं आपको करवा देता हूँ, छोटू मोटू सा, ताकि आपको कुछ आइडिया लग जाए। फॉर एग्जाम्पल ये है, अब मैंने ये ले लिया, ठीक है। अगर मैंने ऑर्थो पोजीशंस ब्लॉक ही कर दी and for example C C L four K O H है, तो क्या फिर भी ऑर्थो पे हमला होगा? नहीं, फिर उसको पैरा पे ही करना पड़ेगा। तो बस जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन गया। तो कॉमन सेंस है ना, इसलिए बताया कि कोई ऐसे सोचे कि भाई ब्लॉक्ड हो जाए तो क्या हो। ठीक है, लिख लीजिए प्लीज जल्दी से, लिख लीजिए प्लीज जल्दी से, ठीक है। अब चलते हैं आगे, अब चलते हैं आगे। मेरे हिसाब से सबको फील आ गया है, सबको समझ आ गया है। थोड़ा पानी पी के आता हूँ एक। नेक्स्ट, Bouveault-Blanc Reduction. अब देखो भाई, मैं पहले से नाम इसलिए लिख के आता हूँ <laughs> बिकॉज ये नहीं है कि भाई पेजेस का आइडिया लगे, एक्चुअली ऐसे ऐसे स्पेलिंग्स होती है इसीलिए, ठीक है। तो Bouveault-Blanc Reduction आज हम पढ़ेंगे, क्या ये सही स्पेलिंग है या नहीं देख लेना, शायद गलत भी हो सकती है, ठीक है। Bouveault-Blanc Reduction स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं कि जो रिएजेंट है तो आपको सब पुराने फ्लैशबैक्स आने लग पड़ेंगे। देखना ध्यान से, देखो मत, समझ लो। The reagent used is, the reagent used is Na, the presence of ethanol. लो भाई बताओ, क्या आपको याद आ रहा है कुछ? क्या याद आ रहा है? बर्च रिडक्शन। क्या याद आ रहा है? बर्च रिडक्शन, बस वही है, सेम mechanism. मेरे भाई जब भी दुनिया में आपके पास मेटल हो, मेटल का क्या काम है? इलेक्ट्रॉन देना। वही mechanism हम यहाँ पे फॉलो करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें थ्योरी ऐड कर लीजिए, ठीक है, बिकॉज mechanism सेम टाइप का, तो पहले थ्योरी लिखवा रहा हूँ। The reagent used is Na ethanol. Second point लिखिए इसके अंदर, second point, it is used, मतलब Birch reduction, sorry Bouveault-Blanc reduction is used, is used to reduce ether, रिड्यूस ईथर नहीं, ester, ester into alcohols, to reduce ester into alcohols, ठीक है। अब एक चीज समझना है, नाम से सिलेबस में नहीं कि सिलेबस में आपका बीबीआर लिखा है, लेकिन जो रिएजेंट है वो आराम से आ सकता है, बिकॉज बर्च रिडक्शन का भाई तो है ही, और क्या है, ठीक है। तो रिएजेंट आ सकता है, ये चीज आपको दिमाग में रखनी है, ऑल्दो नाम से ये सिलेबस में नहीं है। अब इसका mechanism देख लें। आप बोलोगे भाई क्या यार सेम चीज वापस देखनी है, बिल्कुल सही बात है, सेम चीज आपको देखनी पड़ेगी। देखिए ध्यान से समझ जाइए, mechanism एक बार देख लो, ठीक है, समझ लो, बिकॉज सेम ही है। दुनिया में कोई भी मेटल हो, क्या काम है? इलेक्ट्रॉन देना। क्यों देता है इलेक्ट्रॉन? बिकॉज वो एक नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन या स्यूडो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन पे जा सकता है, स्टेबलाइज हो सकता है। तो क्या होगा, हम लोग एक एस्टर, हाँ इसमें गलतफहमी भी होती है, मतलब वो बताऊंगा मैं, ध्यान से देखना प्लीज, इसको समझना। तो मैंने एक एस्टर लिया, लेट मी से ये एक एस्टर है, हमारे पास इलेक्ट्रॉन आया, इलेक्ट्रॉन हमला करेगा, देखिए आइए इलेक्ट्रॉन को हमला करेगा। जब भी इलेक्ट्रॉन्स के टर्म्स में reaction हो रहा है तो क्या इंटरमीडिएट से फॉलो करते हैं हम उस reaction को? रेडिकल। याद आया नहीं आया? तो मेरे भाई बस आपके पास रेडिकल बनेगा, रेडिकल बनेगा, इलेक्ट्रॉन आया, उसने हमला किया। अब हमला कहाँ पे होगा, कार्बन पे या ऑक्सीजन पे? कहीं पे भी करवा दो, वैसे लॉजिकली ऑक्सीजन पे होना चाहिए, लेकिन कहीं पे भी करवा दो तो बात वही रहती है। आप बोलोगे ऐसा क्यों भाई, ये क्या बोल रहे हो आप? अरे भाई जो ये बनेगा क्या वो इसके साथ रेजोनेंस में नहीं होगा? क्या वो इसके साथ रेजोनेंस में नहीं होगा? आप बोलोगे बिल्कुल होगा, सही बात है, तो पहले क्यों नहीं किया ये आज तक? अरे भाई पहले भी करवा लो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा ना उससे, ठीक है, पहले भी करवा लो, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा उससे कि आप पहले करवा रहे हो नहीं करवा रहे हो, ठीक है। तो इतनी ज़्यादा टेंशन हर चीज़ का से लोड मत लिखने लेने जाया करो दिमाग पे, भाई करना क्या है। अब उसके बाद क्या होगा, ध्यान से देखिए, हमारे पास ये सी माइनस, फिर हमारे पास है इथेनॉल, वेरी इंपॉर्टेंट। तो जो इथेनॉल आएगा, मतलब जो H प्लस आएगा वो इथेनॉल से ही आ रहा है, ठीक है। There is no, there is, there isn't any other solvent. बना नहीं बना, सिंपल। फिर ओ रेडिकल है तो क्या होगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन आएगा। बहुत सिंपल mechanism है, आप बोलोगे रिपीट हो रहा है, बिल्कुल सही बात है, रिपीट हो रहा है, रिवीजन हो रहा है। फील आ रहा है, बताइए इसको देख के क्या फील आ रहा है? कब से पढ़ा रहे, ग्रिग्नार्ड के टाइम से पढ़ा रहे हैं। क्या है ये? O minus and a leaving group, minus and a leaving group. क्या होता है ये? Unstable tetrahedral intermediate complex, unstable tetrahedral intermediate complex. तो क्या होगा?
तो लेके निकल जाएगा। तो मेरे भाई यहाँ से आपके पास एक रेडिकल बन, सॉरी एक एल्डिहाइड बन के आ जाएगा, एल्डिहाइड बन के आ जाएगा। उसके बाद क्या होगा, एल्डिहाइड का रिडक्शन पॉसिबल है बिल्कुल, इसमें एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो सकता है, addition of hydrogen is known as reduction. Electron गया, रेडिकल, रेडिकल, क्या मैं डायरेक्टली बना दूं? ठीक है, सेम स्टेप्स हो जाएंगे। चलो ठीक है, दिखा देते हैं। तो सी, बिकॉज एक बार मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि पूरा, ताकि आपके दिमाग में भी फिट हो जाए। ये बनेगा विच इज इन रेजोनेंस, जिससे मतलब उतना बना रहा हूँ, ठीक है। फिर इथेनॉल आया। एक और चीज़ है, मैं पूरा इसलिए बता रहा हूँ ताकि दिमाग में ये भी रहना चाहिए सॉल्वेंट मतलब इथेनॉल के कितने यूज हो रहे हैं मोल्स, ये बारीक बारीक चीज़ें हैं, ध्यान से देखना प्लीज़। तो बन के आ जाएगा एच एच, सही है। उसके बाद इलेक्ट्रॉन आया, माइनस बना। मुझे बताइए क्या ये स्टेबल इंटरमीडिएट है या एक अनस्टेबल इंटरमीडिएट है? This is a stable tetrahedral intermediate complex. This is a stable tetrahedral intermediate complex. आप बोलोगे भाई क्यों, लॉजिक बताइए। लॉजिक सिंपल है कि यहाँ पे कोई भी लिविंग ग्रुप नहीं है, कोई भी लिविंग ग्रुप नहीं है तो माइनस स्टेबलाइज्ड है। फिर वंस अगेन इथेनॉल आया, देखिए आइए, जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा that is equal to R C H two O H, and साथ में क्या बनेगा, जो यहाँ पे आर ओ माइनस रिमूव हुआ, अब देखना ध्यान से चीज समझना जो मैं बताऊंगा, एक बहुत बड़ी गलत फहमी क्लियर करूंगा, ये बनेगा। पहले याद लिख लीजिए प्लीज जल्दी से, बहुत ही सिंपल सा mechanism. आप बोलोगे भाई बर्च रिडक्शन का रिवीजन हुआ है, बिल्कुल सही बात है आपकी, मैं मान रहा हूं कि बर्च रिडक्शन का ही रिवीजन हो रहा है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए प्लीज स्क्रीन के ऊपर, ये वाला जो अल्कोहल है वो रिडक्शन से आ रहा है, लेकिन ये वाला अल्कोहल रिडक्शन से नहीं आ रहा है। Please understand this very carefully. जो आर वन ओ एच है वो रिडक्शन से नहीं आया है, वो S N A type reaction हुआ, अनस्टेबल टेट्राहेड्रल इंटरमीडिएट कॉम्प्लेक्स था, इसलिए वो बन के एक लीविंग ग्रुप बन के आ रहा था। ये रिडक्शन से आ रहा है, ये रिडक्शन से नहीं आ रहा है। ये ऑल दो चीज़ें क्लियर है आपको ग्रिग्नार्ड के टाइम से, लेकिन फिर भी मैंने बस एक बार ऑफिशियली आपको बता दिया ताकि एग्जाम में अगर वो ऐसे फंसाए और लोग फंसेंगे तो यही रिडक्शन से आ रहा है, बस ये ये रिड्यूस होके नहीं आ रहा है, ये बस आ रहा है साथ साथ में। लिख लीजिए भाई पॉज करके। आगे चलिए, कुछ क्वेश्चंस करवा देते हैं इसके ऊपर ताकि इसी बहाने बर्च रिडक्शन का भी रिवीजन हो जाए। अच्छा, उससे पहले थोड़ी थ्योरी, एक, एक ही पॉइंट, एक दो पॉइंट ये थ्योरेटिकल लिखिए। Number one, we get the formation of We get the formation of an allion an anion radical intermediate. We get the formation of an anion radical intermediate. ये होता है ना अनायन रेडिकल। अब आप पूछेंगे अनायन कटायन भी होता, सॉरी कटायन रेडिकल भी होता है, बिल्कुल होता है, ठीक है। बस यहाँ पे अनायन रेडिकल इंटरमीडिएट बन के आ रहा है, ठीक है। आइए अब क्वेश्चंस के ऊपर करें, फिर आंसर बताऊं मैं डायरेक्टली, एक बार पॉज करके पूरा सॉल्व कर लीजिए, आंसर्स मैं बताता हूँ। यहाँ पे बन के आ जाएगा इथेनॉल, लो भाई जुगाड़ कर दिया आपके लिए इथेनॉल का, खुश हो जाइए। साथ में फिनॉल, क्लियर है। ये रिड्यूस होके नहीं आया है, इंपॉर्टेंट, ये रिड्यूस होके आ रहा है, ठीक है, वो भी आप डिसाइड कर सकते हो। नंबर टू वाले में क्या बन जाएगा, अल्कोहल एंड अल्कोहल। अच्छा, साइक्लिक एस्टर्स को हम लोग लैक्टोन्स बोलते हैं, ये पता है ना, ठीक है, लैक्टोन्स। अच्छा, यहाँ पे क्या बनेगा, एल्डिहाइड का रिडक्शन किया तो अल्कोहल बनेगा। एक चीज दिमाग में रखिए, ऑफिशियली जो भी बुक आप पढ़ोगे, चाहे जेरी मार्च हो या कोई भी बुक हो, वहां पे बीबीआर को हमेशा ऐसा बताया गया है कि वो रिड्यूस कर रहा है एक एस्टर को, बट कीटोन्स एवं एल्डिहाइड्स को भी कर सकता है ना, बिकॉज वो बीच में बन के आएंगे, तो वो भी आपके दिमाग में रहना चाहिए, ठीक है। तो ये बन गया एक टू डिग्री अल्कोहल, लिख लीजिए भाई पॉज करके, आगे चलिए। नंबर जे, यहाँ पे क्या होगा, क्या नीचे वाले वेज पे कोई फर्क पड़ेगा? बिल्कुल नहीं, वही बताने के लिए आपको क्वेश्चन लिया गया है, ये बन के आ जाएगा। इधर आइए, यहाँ पे लेफ्ट वाला रिड्यूस हो गया तो ये बन गया अल्कोहल, बेंजाइल अल्कोहल। राइट वाला एक नॉर्मल लीविंग ग्रुप है, वो अल्कोहल तो बना, लेकिन कॉन्फ़िगरेशन ध्यान से देखिए सेम, कॉन्फ़िगरेशन सेम है। नेक्स्ट साइनाइड, तो ये साइनाइड कैसे आ गया? अरे भाई दिमाग लगाओ ना, आपको मैं एक शॉर्ट ट्रिक बताऊं, ठीक है। जहां पे भी रिडक्शन हो रहा है ना, पूरे ऑर्गेनिक में H माइनस से हमला कर दिया करो, सोचने का तरीका है ये, ठीक है। जैसे एल एल एच फोर का H माइनस टाइप्स, लेकिन वहां पे भी एम सी टी एस बनता है, लेकिन shortcut, because addition of hydrogen is reduction. तो यहाँ पे क्या बनेगा, क्या बनेगा, क्या मैं ये बना सकता हूँ डायरेक्टली? समझ आ रहा है ना कैसे होगा? इलेक्ट्रॉन हमला करेगा बस, एंड एच एच जुड़ता जाएगा हर माइनस के साथ, अमीन बन गया। यहां पे क्या होगा, एस एन टू होगा। क्या होगा, एस एन टू। क्या होगा, एस एन टू, ठीक है। ऐसे नहीं लिखना चाहिए मुझे, दिखाना चाहिए।
ठीक है, ऐसा बनेगा माइनस जब दूसरा इलेक्ट्रॉन इसको लेकर निकल गया। फिर इथेनॉल आया, जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो एन ब्यूटेन बन के आ जाएगा। लिख लीजिए भाई, यही है, इतना सा ही है, इतना सा ही है Bouveault-Blanc Reduction. लिख लीजिए भाई पॉज करके, लिख लीजिए मेरे भाई पॉज करके, बहुत सिंपल है। अब चलते हैं भाई साहब दो जिगरी भाई के reactions, that is Sandmeyer reaction, फिर हम लोग करेंगे आज ही Gattermann reaction, ठीक है। Very important, very important named reactions हैं अमीन के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। स्टार्ट करते हैं Sandmeyer reaction के साथ। एक चीज समझना आपको, ठीक है, जो Sandmeyer reaction है उसमें जो रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री है आरएससी, अगर हम बात करते हैं 2016 के बाद से, तो 2016 के बाद से इन लोगों ने ये बोला, मतलब माना है कि यहाँ पे आपके पास रेडिकल mechanism चलता है। कैसे चलता है वो मैं बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे आपके पास रेडिकल mechanism के द्वारा Sandmeyer reaction होता है। अगर हम बात करते हैं 2016 से पहले, जैसे अगर आप उस टाइम के जैसे टीचर्स के नोट्स भी देखोगे, मतलब जिन टीचर्स से हम भी पढ़ रहे थे उन्होंने भी ये बताया था, ठीक है, कि यहाँ पे आपके पास S N one A R या A R S N one reaction होता है, मतलब कटायन के द्वारा प्रोसीड करता है, ठीक है। लेकिन अब जो है वहां पे प्रॉपरली माना गया है officially by Royal Society of Chemistry कि मेरे भाई यहाँ पे आपके पास रेडिकल mechanism ही होता है। क्या mechanism है वो मैं अभी बताऊंगा, लेकिन ये चीज आपको दिमाग में क्लियर रहनी चाहिए, गलत फहमी नंबर वन, कि यहाँ पे रेडिकल mechanism होता है, ना कि कटायनिक्स या basically S N one A R mechanism. तो नंबर वन पॉइंट यहाँ पे ऐड कर लीजिए, तीन थ्योरेटिकल छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, फिर चलते हैं हम इसमें mechanism के ऊपर। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल, ठीक है। लिखिए, the reagent used is, the reagent used is CuX in the presence of HX। मतलब बेसिकली जो Cu है वो प्लस वन OS में है। सेकेंड पॉइंट लिखिए, it is a radical mechanism, it follows ऐसा, it follows a radical mechanism, radical mechanism used for substitution. It is a, it follows a radical mechanism used for substitution. अब आप बोलेंगे सब्स्टिट्यूशन किसका, वही लिखवा रहा हूं, third point, substitution of, of ये वाला डायजो, N double bond N plus C L minus, N double bond N plus C L minus, ठीक है। बोलेगे भाई ठीक है, ये सब तो हमें समझ आ गया, थोड़ा सा आप mechanism भी बता दीजिए। बहुत ही सिंपल सा mechanism, बहुत ही सिंपल, ठीक है। mechanism बताऊं फिर मैं हम आते हैं समरी एक्सेट्रा पे, पहले इसको लिख लीजिए, लिख लीजिए। तो गलतफहमी तो मैंने आपकी क्लियर कर दी कि यहाँ पे आपके पास रेडिकल mechanism प्रेफर होता है। अब चलते हैं mechanism में, देखना भाई, लिखना मत इसको, समझ लो, बहुत सिंपल सा है। हमारे पास क्या है, सी यू प्लस वन में है, देख सकते हो सी यू प्लस वन में है। तो अगर वो प्लस वन में है तो वो किस में जाना चाहेगा, वो जाना चाहेगा प्लस टू में। कैसे जाता है, अगर मैं पहले आपको इनऑर्गेनिक वाला साइड दिखा दूं reaction का, तो देखिए, तो फॉर एग्जांपल मैंने सी यू बी आर लिया, उसको अगर हम रिएक्ट करवा रहे हैं एच बी आर के साथ, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, C U B R two and साथ में एच टू रिलीज हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो। तो बस वो आपको समझना पड़ेगा कि फंडा क्या है। फंडा ये है कि यहाँ पे आपके पास प्लस टू है, यहाँ पे आपके पास सॉरी प्लस वन है, यहाँ पे प्लस टू है। ये तो हो गया इनऑर्गेनिक के साइड से। अब चलते हैं ऑर्गेनिक के साइड से। तो हमें ये समझ आ रहा है कि Cu जो है वो प्लस वन में है, वो जाना चाह रहा है Cu plus two में। किसमें जाना चाह रहा है, Cu plus two में। इसका मतलब वो इलेक्ट्रॉन ले रहा है या दे रहा है, वो इलेक्ट्रॉन दे रहा है। पहली चीज तो ये समझ आनी चाहिए कि वो इलेक्ट्रॉन दे रहा है। अब अगर हम एक डाइएजो लिंकेज लेके आते हैं, डाइएजो में भी कौन सा होगा, एरोमेटिक ही होगा, बिकॉज वो लिंकेज स्टेबल सिर्फ जीरो टू फाइव डिग्री सेल्सियस में ही होती है एंड वो भी एरोमेटिक में ही होती है। पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे हम तो अगर रेजोनेंस करवा दें तो क्या दिखेगा, क्या आपको दिखाई दे रहा है कि one of the best, one of the best leaving groups बन रहा है, दैट इज नाइट्रोजन। जो पुराना mechanism था वहां पे हम लोग बस ऐसा करवा देते थे, N2 निकल गया, प्लस बना, उसके ऊपर फॉर एग्जांपल Cl माइनस ने हमला कर दिया तो benzene क्लोराइड बन के आ गया, ठीक है, मतलब benzene क्लोरोबेंजीन बन के आ गया, ठीक है। लेकिन ये reaction अब ऐसा गलत माना जाता है। अब क्या है, अब सोसाइटी जो है, मतलब जो रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री है, नॉट द सोसाइटी, उन्होंने ये एक्सेप्ट किया है कि यहाँ पे रेडिकल mechanism होता है, ठीक है। तो यहाँ पे रेडिकल बनाइए, इलेक्ट्रॉन आया, देखो हजार बार मैंने आपको बताया है पूरे ऑर्गेनिक में, ये साइंस है, दिमाग लगाओ कि जहां पे आपके पास इलेक्ट्रॉन है वहां पे रेडिकल का इन्वॉल्वमेंट होने ही वाला है, बिकॉज सिंगल सिंगल मिलके ही डबल बनता है, ठीक है। तो जहां पे इलेक्ट्रॉन है वहां पे रेडिकल mechanism के द्वारा ही प्रोसीड करेगा, ठीक है। बल्कि इतना इंपॉर्टेंट बनता है कि Sandmeyer की रिस्पेक्ट में Sandmeyer साइकिल बनाई गई है।
Sandmeyer cycle वो क्या है, वो जो ये फॉलो होगा अभी, उसको Sandmeyer साइकिल बोलते हैं। शटलिंग ऑफ कॉपर होता है एक्चुअली आईआईटी में जाके पढ़ोगे आप, बताएंगे क्या होता है शॉर्ट में, लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है वो मुद्दा, जो इंपॉर्टेंट है उस पर आते हैं। तो क्या बन रहा है, रेडिकल एवं रेडिकल। तो N2 बन रहा है, तो क्या बन रहा है, N2 के ऊपर हमला हो जाएगा, ऐसा समझ आ रहा है नहीं आ रहा है क्या हो रहा है? तो यहां से बन के आ जाएगा benzene के ऊपर रेडिकल एंड साथ में नाइट्रोजन, साथ में। अच्छा आगे बढ़ने से पहले अब आप बोलोगे भाई ठीक है ये तो हमें समझ आ गया, ये तो हमें समझ आ गया, तो ये Cl radical Cl minus कहाँ गया? अरे भाई जो CuX2 बना है, जो CuX2 बना है उसमें से जो एक X है वो इधर से तो आ रहा है, जैसे मतलब साइड में बताता हूँ, ये है हमारे पास, तो जो यहां से Cl minus निकला वो इधर जाके इंटरैक्ट कर लेगा, ठीक है, वो उधर जाके इंटरैक्ट कर लेगा। फिर क्या होगा, फिर हमारे पास वंस अगेन CuX2 बनेगा, फिर हमारे पास वंस अगेन CuX2 बनेगा, फिर आया, देखो ध्यान से, फील आ रहा है नहीं आ रहा है, सिंपल है यार, सिंपल है। तो यहाँ पे आपके पास ये बन के, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि ये, ये रीजनरेट हो रहा है, जो CuX radical है वो आपके पास रीजनरेट हो रहा है। तो फिर आप बोलोगे भाई उसके साथ क्या होगा, अरे भाई जो यहाँ पे साइड में बताया वही तो होगा, ठीक है, लिख देते हैं उसको। तो ये आएगा, ये वापस रिएक्ट करेगा जो X radical है, एंड वापस फिर ये साइकिल चलती रहेगी। समझ आ रहा है? इसी को हम लोग बोलते हैं Sandmeyer's साइकिल। इसको क्या बोलते हैं, Sandmeyer साइकिल। स्टार्ट हुआ, रिएजेंट वापस जनरेट हो गया, तो इसको हम फिर वापस यूज कर सकते हैं और भी रिएक्शंस करवाने के लिए, ऑब्वियस सी बात है। फिर यहीं पे मेरे एक स्टूडेंट का डाउट आया था, ठीक है, डाउट अच्छा था कि भाई अगर ये साइकिल बार बार चल सकती है तो ऑब्वियस सी बात है कि ये भी तो एक्सेस में प्रेजेंट होगा। बोला हाँ बिल्कुल सही बात है आपकी, एक्सेस में प्रेजेंट होगा, इसीलिए मेजर प्रोडक्ट तो ये बनेगा, वो तो सही बात है, लेकिन माइनर प्रोडक्ट भी बनाया जा सकता है because ये साइकिल बार बार चलती रहेगी। साइकिल का मतलब ही वही होता है जो रिपीट होती रहे। तो ये एक जो बाइफिनाइल सिस्टम है वो भी एक मतलब अल्ट्रा माइनर प्रोडक्ट बन के आ, ये चीज़ भी आपको दिमाग में रखनी है, ठीक है, कि वो एक माइनर प्रोडक्ट बन के आ सकता है। लिख लीजिए प्लीज, लिख लीजिए। अब फॉर एग्जांपल मैं आपसे बोलना चाहूँ कि इस पूरे mechanism का आरडीएस क्या है, आरडीएस ये हो जाएगा, लोएस्ट स्टेप आरडीएस ये हो जाएगा, because यहीं पे आपके पास ऑर्गेनिक इंटरमीडिएट बन रहा है। लेकिन वही वाली बात है, RDS is always experimentally determined, we are just trying to explain it theoretically, ठीक है। लिख लीजिए भाई, लिख लीजिए जल्दी से। अब ऑब्वियसली यहाँ पे डाउट आ सकते हैं। देखो प्रोडक्ट बनाना बहुत आसान है, ठीक है। प्रोडक्ट तो अगर मैं आपको ये नहीं भी बताता ना, इतना ही देता, लाइक क्वेश्चन, मतलब इतना सा बस कि भाई benzene के ऊपर, इसके ऊपर हमने डाला है C U B R H B R. N C E R T वाला बच्चा भी सॉल्व कर लेगा कि भाई ब्रोमीन लगना चाहिए, ठीक है, इतना तो आप कर सकते हो ना दिमाग लगा के। लेकिन ये जो mechanism है वो देखो कितना भयंकर इंपॉर्टेंट बनता है कि रेडिकल mechanism है, एस सी टी फॉलो हो रहा है, शटलिंग ऑफ कॉपर हो रहा है, वो टर्म्स इंपॉर्टेंट नहीं है जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए मैं वो बोलना नहीं चाह रहा। लेकिन यहाँ पे एक्चुअली शटलिंग ऑफ कॉपर हो रहा है, शटलिंग, ये आप आईआईटी में पढ़ते हो अगर आप केमिस्ट्री लोगे तो, शटलिंग ऑफ कॉपर, इसका आपको मतलब नहीं, इसलिए मैं कैंसिल कर, ठीक है। लिख लीजिए प्लीज़, कभी कभी मौका मिलता है ऐसा बताने का, चीज़ें तो बता रहे हैं because IIT में पढ़ाई जाती है, अब हमारी डिग्री केमिस्ट्री है, ठीक है। ओके लिख लीजिए भाई, आगे चलते हैं। चले देखो, हाँ मैं एक चीज़ बोल रहा था कि अगर मैं मुझे इस रेडिक अगर मुझे रेट ऑफ द reaction बढ़ाना है तो मैं कैसे बढ़ा सकता हूँ? सिंपल सा फंडा है ना, अगर मैं यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगा दूं तो हमारा रेट ऑफ द reaction बढ़ जाएगा, because तब जो रेडिकल है वो स्टेबल बन जाएगा। सिमिलरली काउंटर में मैं क्या बोल सकता हूं कि अगर मुझे रेट ऑफ द reaction घटाना होगा तो अगर मैं रिंग के ऊपर विड्रॉइंग ग्रुप्स लगा दूं तो रेट ऑफ द reaction घट जाएगा, रेट ऑफ द reaction घट जाएगा, ठीक है। देख लीजिए क्वेश्चंस के ऊपर चलते तब आपको थोड़ा समझ आएगा चल क्या रहे। फॉर एग्जाम्पल ये क्वेश्चन मैं आपको डायरेक्टली देता, ठीक है, तो क्या आप कर सकते थे? बिल्कुल मेरे भाई, आप ये बना देते ना, ऑनेस्टली बताना, आप ये बना देते ना अगर आपको mechanism नहीं भी आता। इसलिए यहाँ पे mechanism आना भी इंपॉर्टेंट है because ये इंटरेस्टिंग है। अब देखो गलत फहमी, this is this is not Sandmeyer cycle या Sandmeyer reaction, This is not a Sandmeyer reaction, ठीक है। ये चीज दिमाग में रखना कि हर reaction जो Sandmeyer की तरह दिखता है वो Sandmeyer नहीं होता, ठीक है। ऑल्दो फील जरूर आ रहा है कि OH लगा दिया सेम reaction, नहीं, because Sandmeyer reaction में प्रॉपर एक रेडिकल साइकिल फॉलो हो रही है जिसको हम लोग Sandmeyer साइकिल बोलते हैं, ठीक है। Sandmeyer साइकिल बोला जाता है उसको। क्या यहाँ पे आपके पास Sandmeyer साइकिल हो रहा है? बिल्कुल नहीं। सिंपल सा वाटर हमला कर रहा है, S N A R type reaction हो रहा है जहाँ पे नाइट्रोजन गैस रिमूव हो रहा है। This is not a Sandmeyer reaction, please understand, this is not a Sandmeyer reaction, ठीक है। तो ये मैंने गलतफहमी आपकी रिमूव करवा दी, वरना अगर मैं आपको बोलता कि ये डायरेक्टली दे देता, आप डायरेक्टली आंसर बना सकते हो, कोई भी किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आगे बढ़ने से पहले जो मैं यहाँ पे बोल रहा था ना कि हमने इलेक्ट्रॉन, अ, रिलीजिंग ग्रुप्स लगाए तो ऐसा हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स लगा दूं तो let me से जैसा ये है, एंड यहाँ पे NO2, NO2 लगा दिया फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, तीन भी लगा दो, दो भी लगा दो, सेम ही है। एंड इसको मैं रिएक्ट करवा रहा हूँ for example C U L H C L, no reaction, no reaction, because R D S क्या है? रेडिकल, एंड रेडिकल इतना भयंकर अनस्टेबल बनेगा कि वहां पे जो reaction है वो आगे ही नहीं बढ़ पाएगा, reaction आगे ही नहीं बढ़ पाएगा, ठीक है। लिख लीजिए प्लीज, लिख लीजिए, ठीक है। तो मैं एक टर्म बोल रहा था, that was shuttling of copper, मैंने बोला था ना शटलिंग ऑफ कॉपर, थोड़ा शॉर्ट बताता हूँ। शटलिंग ऑफ कॉपर में ये होता है कि प्लस वन से प्लस टू पे हम जा रहे होते हैं, लेकिन वो ये बिल्कुल शॉर्ट में है, ठीक है। ये आपको, अ, रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री की साइट पे भी मिल जाएगा, लेकिन कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है इसको, कि jee के बाद पढ़ लेना। लिख लीजिए, अल्ट्रा चिंदी, अल्ट्रा सिंपल reaction, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट नेम्ड reaction के ऊपर, आइए नेक्स्ट नेम्ड reaction के ऊपर, ठीक है। ये हमारे पास S N one A R हो रहा है, वो मैंने आपको बता दिया है। Okay, last Gattermann reaction, heading डाल लीजिए, Gattermann reaction, not Gattermann, Gattermann reaction, Gattermann reaction, ठीक है। इसको भी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाह रहा था, तो ये देखना, देखना ध्यान से एक चीज। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको ये reaction दूं, क्या अभी पॉज करना है एक बार, इसके प्रोडक्ट्स डिराइव करना, इसके प्रोडक्ट्स डिराइव करना, एक्चुअली आईओसी का reaction है। एक बार ट्राई करना प्लीज अभी जल्दी से पॉज करके। HCl plus KClO3 क्या होना चाहिए, HCl plus KClO3 क्या होना चाहिए, ठीक है। देखो समझना अब क्या हो रहा है, I hope आपने ट्राई किया हो। तो हमारे पास एक डबल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, HBrO3 बनेगा एंड साथ में HClO3 बनेगा ना, HClO3 बनेगा एंड साथ में KCl बनेगा। सही है यहाँ तक। अब HClO3 है अनस्टेबल, अनस्टेबल बनी एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम क्या होता है? ऑक्सीडेशन करना। वो कैसे होता है? जब वो नेसेंट ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। HClO3 ने क्या किया? उसने हम लोगों को नेसेंट ऑक्सीजन दिया। कितना नेसेंट ऑक्सीजन? तीन नेसेंट ऑक्सीजन। यहां पे हमारे पास क्या है? HCl। क्या HCl का ऑक्सीडेशन पॉसिबल है? बिल्कुल। HCl आया, रिएक्ट किया। अच्छा, एक H, अ, मतलब एक ऑक्सीजन के लिए कितने H चाहिए होंगे? दो, ताकि H2O बन सके ना। तो बन जाएगा H2O plus Cl2, H2O plus Cl2। Simple, बस इसको हमने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया। इनऑर्गेनिक का reaction है, बस मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ ताकि कुछ चीज़ें आपको समझ आए। सिमिलरली अगर हम इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसको हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? इसको हमें करना पड़ेगा सिक्स से मल्टीप्लाई, because ये हमें कैंसिल करना है ना। कैंसिल करने की जरूरत है नहीं है, जरूरत नहीं है, because original question होता क्या है कि वेरिएबल को कैंसिल करना पड़ता है, लेकिन ओरिजिनल क्वेश्चन में जब मैंने HCl दिया कैंसिल करने की जरूरत नहीं है। तो क्या बन जाएगा? KClO3, HClO3 cancel हो रहा है, कितना HCl बच रहा है नेट लेफ्ट में, वो बन जाएगा, कैसे कर देंगे तो किया ना, हाँ देखो छः प्लस एक सात, देखिए यहाँ पे कैंसिल हो रहा है तो ऐसा कर देते हैं, छः HCl बन जाएगा। ये तो कैंसिल होना ही चाहिए because intermediate है, nascent oxygen is an intermediate. तो KCl plus three H two O plus three. तो बेसिकली क्या मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, Organic Chemistry के पॉइंट ऑफ व्यू से जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है ये, देखना ध्यान से प्लीज। इस reaction, this reaction is a very good source of chlorine. For example benzene के साथ रिएक्ट करवा दूं तो EAS कर सकता है, ठीक है। तो ये inorganic reaction is a very good source of chlorine. लिख लीजिए प्लीज, लिख लीजिए प्लीज जल्दी से। मुद्दे पे आते हैं वापस, जो हमारे पास है अब आखिरी reaction, that is the Gattermann reaction. Heading डाल लीजिए, Gattermann reaction. बहुत सिंपल, बहुत ही ज़्यादा सिंपल, बल्कि इससे भी ज़्यादा सिंपल जो अभी तक हमने पढ़ा है। ओके, लिखिए इसके अंदर नंबर वन पॉइंट, पहले थ्योरी लिखवा देते हैं। नंबर वन, खुश होने वाला टाइम पीरियड आ गया है। It follows the S N A R mechanism. देखो भयंकर simple, it follows the S N A R mechanism. Second point लिखिए, second point, the reagent used is, the reagent used is, ध्यान से देखना डिफरेंस क्या है, Cu powder and HX। तो यहाँ पे जो रिएजेंट यूज हो रहा है वो हमारे पास है Cu powder and HX। अच्छा, क्या अभी तक आपको समझ आ रहा है? Cu powder वाला पार्ट एक्ट करेगा एज अ कैटलिस्ट। तो सेम चीज यहाँ पे भी हो रही थी, जो Cu वाला पार्ट है वो एक्ट कर रहा है as a catalyst, as a catalyst, ठीक है, बिकॉज वो कहीं लग नहीं रहा, बस बीच में काम कर रहा है, निकल जा रहा है फिर एंड में, ठीक है, देख सकते हो ना, एंड में पहले यूज हो गया, यूज हुआ, एंड में निकला भी वापस, तो कैटलिस्ट की तरह बिहेव कर रहा है। ओके, तो यहाँ पे एस एन ए आर हो रहा है, इससे ज़्यादा सिंपल आपको और क्या ही चाहिए ज़िंदगी में, ठीक है। तो लिख लीजिए इसके अंदर, फॉर एग्जाम्पल, मतलब mechanism ही बता रहा हूँ मैं आपको, mechanism ही है ये। वंस अगेन डायोजोनियम सॉल्ट होगा, ये भी सब्सटीट्यूशन reaction ही है, पिछला वाला बस रेडिकल सब्सटीट्यूशन था, यहाँ पे एस एन ए आर के द्वारा सब्सटीट्यूशन हो रहा है। लिया हमने इसको, साथ में फॉर एग्जांपल मैं एच सी एल ले लेता हूँ, क्या क्या लिखा होगा, सी यू पाउडर भी लिखा होगा, साथ में हीट चाहिए बिकॉज एस एन ए आर हमें करवाने का है, सिर्फ सी यू भी लिखा हो सकता है, सेम बात है। सी एल माइनस जाएगा, हमला करेगा, एस एन ए आर होगा। अच्छा क्या बनता है एस एन ए आर में, क्या आपको याद है? एस एन ए आर वाला लेक्चर पढ़ाया हमने reaction mechanism वाले चैप्टर में, एम कॉम्प्लेक्स मीजनहाइमर्स कॉम्प्लेक्स बनता है, जो फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा वो बन के आ जाएगा क्लोरोबेंजीन, एंड साथ में नाइट्रोजन गैस एक्सेट्रा, वो सब आपको पता है। लिख लीजिए भाई, यही है, इससे ज़्यादा सिंपल और क्या चाहिए ज़िंदगी में, इससे ज़्यादा सिंपल क्या चाहिए मेरे भाई। आगे चलिए, लिख लीजिए पॉज करके, क्वेश्चंस देखिए। आप बोलोगे भाई तो ये क्वेश्चंस हैं, ये रिवीजन है, बिल्कुल सही बात है, रिवीजन है। सब के सब रिएक्शंस हमारे पास एस एन ए आर ही हैं, सब के सब एस एन ए आर ही है। प्रोडक्ट बना दूं, प्रोडक्ट बना दूं आयोडोबेंजीन। अब आप बोलोगे यहाँ पे हमने कॉपर का यूज क्यों नहीं किया, क्लोरीन वाले में क्यों किया? Because iodine is a very good nucleophile, iodine is a very good nucleophile. मैं आपको haloalkanes एंड haloarene चैप्टर से पढ़ा रहा हूं कि iodine is a very good nucleophile and a very good leaving group also, दोनों ही अच्छा है वो, ठीक है। एच बी एफ फोर, भाई एच बी एफ फोर कैसे रिएक्ट करता है? क्या आपको एन ए बी एच फोर याद है? एन ए बी एच फोर वैसा ही सेम, बस यहाँ पे बी एफ फोर है, तो ये हमला करेगा ऐसा, ये है। तो यहाँ पे आपके पास देखो ध्यान से क्या बन रहा है, chlorobenzene. Very important because fluorobenzene बन रहा है। ये भी नेम्ड reaction है, इसको हम बोलते हैं बॉल्स Schiemann reaction, spelling एक बार देख लेना प्लीज, एनसीईआरटी में भी है ये, बॉल्स शीमैन reaction, ठीक है, because you really need to have the balls to produce fluorine, obviously बात है ना, Balz Schiemann reaction. Next HBr, अरे भाई देखो अगर मैं आपको ऑफिशियली ना भी पढ़ाऊँ ना तो भी आंसर सही आने चाहिए, लेकिन हवा में तो चल जाना, लिख लो एक बार, बताता हूँ क्यों, because इसमें अच्छे क्वेश्चंस भी बन सकते हैं। जैसे यू वाला देखिए, तो यहाँ पे क्या है, two N A plus and S minus two. यहाँ पे S minus two is the nucleophile which attacks S N A R हुआ, तो मेरे भाई यहाँ से जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बनेगा, तेरा यहाँ तक तो, लेकिन ये फाइनल प्रोडक्ट नहीं है, because अब ये एक और बार, एक और बार ये आपके देखना इसमें फंसा सकते हैं, एक और बार रिएक्ट कर सकते हैं, एक और बार मेरे भाई यहाँ पे आपके पास एस एन ए आर हो जाएगा, जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा ये बनेगा, वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे actually two is to one ratio में reaction हो रहा है, two is to one ratio में reaction हो रहा है, दिमाग में रखना है। दूसरा वाला N A plus N O two minus, तो कितना इंटरेस्टिंग है, इस वाले में हमारे पास नाइट्रोबेंजीन बन जाएगा, क्लियर है ना? इधर बन सकते हो benzene के साथ सी एन, benzene के साथ सी एन एस, benzene के साथ एन थ्री एजाइड। तो एक चीज तो आपको समझ आ रही है, क्या समझ आ रही है कि हमारे पास Gattermann एंड Sandmeyer दोनों से अप्रोक्सीमेटली सेम प्रोडक्ट्स आ रहे हैं। तो फॉर एग्जांपल NaCN से मैं benzene नाइट्राइल यहाँ पे भी बना सकता हूँ एंड यहाँ पे तो हमने बनाया ही था, क्लोरोबेंजीन बना सकता हूँ, ब्रोमोबेंजीन भी बना सकता हूँ, यहाँ पे भी हमने बनाया ही था। तो फिर क्या फंडा है समझना, जो यील्ड ऑफ Sandmeyer है that is better than Gattermann, ये ऑब्जर्व किया गया लैब के अंदर। अगर हम परसेंटेज यील्ड ऑफ प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं तो Sandmeyer is much better than Gattermann because वहां पे लेस वेस्टेज है। Because S N A R के टाइम पे क्या होता है कि बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनने की पॉसिबिलिटी होती है ना, बहुत सारे। देखिए यहाँ पे वो पॉसिबिलिटी नहीं है because एक यूनिक रेडिकल बन के आ रहा है, ज्यादा से ज्यादा बस एक माइनर में आपके पास बाइफिनाइल बन सकता है जिसको हम आइसोलेट कर सकते हैं, ठीक है। एस एन ए आर करवाना भी मुश्किल है because कोई ई डब्ल्यू जी भी नहीं है हमारे पास, तो बहुत सारे फैक्टर्स आपको समझ आ रहे हैं। Sandmeyer is a better reaction than Gattermann जब हम सेम प्रोडक्ट्स में कंपैरिजन करवाना चाह रहे हैं। लिख लीजिए प्लीज पॉज करके।
अब चलते हैं आखिरी सिलसिले के ऊपर, that is NO2 reduction in acidic medium. ये भी मैंने आपको आज पढ़ा ही दिया है, बस अब फॉर्मेलिटी बची है। तो हमारे साथ समरी लिख लीजिए, समरी समरी ध्यान से देखना। अगर मैं आर एन ओ टू ले रहा हूं, अगर मैं आपको बोलूं कि एसिडिक मीडियम, अच्छा क्या क्या रिएजेंट्स है, याद आया? याद आया नहीं आया? S N H C L, ये बेस्ट, मतलब ये मोस्ट फेवरेट है बिकॉज ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है जाने के लिए, ज़्यादा स्पेस है जाने के लिए। साथ में F E H C L भी हो सकता है, साथ में zinc in the presence of acetic acid भी हो सकता है। हर बार why should HCl have all the fun, ये भी हो सकता है। प्रोडक्ट क्या बनेगा वो बताओ, आर एन एच टू। अरे मेरे भाई, replacement of oxygen by nitrogen is known as reduction. अब बोलोगे इसका mechanism क्या है? mechanism आज ही तो बताया, mechanism आज ही तो बताया, तो वापस नहीं बता रहा हूँ बिकॉज सेम फंडा है। S N plus H C L, S N C L four बनाएगा, हाइड्रोजन जनरेट हुआ, वो एन ओ टू को रिड्यूस कर देगा, जो हमने L I L H four में ढंग से देख के रखा है। ठीक है, तो सेम mechanism है, तो डिस्कशन नहीं करवा रहा हूँ। लिख लीजिए भाई, पॉज करके लिख लीजिए। इसमें एक क्वेश्चन करवा देता हूँ मैं ताकि आपका क्विक रिवीजन भी हो जाए। देखिए ध्यान से क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर एक्स है आज का। ए बी सी हमारे पास बन रहा है। अच्छा, ए जो 57% है कौन सा होगा? Major, that is para. 47% ortho होगा? नहीं, याद आ रहा है nitration वाला पार्ट आपको बता के रखा है, मेटा, साथ में बन जाएगा ऑर्थो। तो ये ए बी सी है। उसके बाद हमने इनका करवाया N A N O two plus H C L zero to five degree Celsius, तो क्या हो जाएगा? ये सब के सब डायोजोनियम सॉल्ट्स बन जाएंगे। तो बस यहाँ पे हमारे पास डायोजोनियम सॉल्ट्स बन गए, बना देते हैं एक में, बाकी यहाँ पे भी सेम, यहाँ पे भी सेम। उसके बाद H three P O two heat और इथेनॉल हीट, क्या होता था ये? क्या होता था ये? ये होता था डीएमिनेशन प्रोसेस, डीएमिनेशन प्रोसेस, और डीएमिनेशन किया तो सभी में एक ही प्रोडक्ट बन रहा है, that is nitrobenzene, that is nitrobenzene. And similarly अगर मैं इसका और भी करवा दूं S N H C L, तो क्या बन जाएगा? aniline. तो तीन से स्टार्ट किया, एंड एक पे हो गया। ठीक है, लिख लीजिए प्लीज, लिख लीजिए please. I hope it is clear to everyone.
आगे चलिए, आइए एडवांस, यस खेल स्टार्ट हो रहा है, ध्यान से पहले बता रहा हूँ, कॉल करने से पहले सुन लेना। JEE Advanced 2018 जो है केमिस्ट्री का बेस्ट पेपर है, केमिस्ट्री का, मैं इस ओवरऑल की बात नहीं कर रहा, ओवरऑल 2020 का अच्छा था, लेकिन मैं सिर्फ केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ कि बेस्ट 18 का था। उसमें से भी आपके पास है पेपर टू, मतलब बेस्ट का भी बेस्ट। तो ट्राई करो जल्दी से, मैं आंसर बताता हूँ, फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताना कि आपने सही किया है या नहीं, फिर डिस्कशन देखो ध्यान से, ठीक है। ट्राई करो जल्दी से, पॉज करो, आंसर बता रहा हूं मैं, पॉज करके आई होप आपने ट्राई कर लिया हो। जो आंसर है वो है डी। क्या आपने सही किया या नहीं, जल्दी से अभी पहले कमेंट सेक्शन में बताओ, जल्दी से जाके पहले बताओ कि आपने सही किया नहीं, तब देखो अगर सही किया तो अल्ट्रा मतलब बूस्ट मिलना चाहिए कॉन्फिडेंस को, खतरनाक वाला। Okay, to give R, R से मतलब हमें आर टू परसेंट वाला है, तो कौन क्या है आर? ऑर्थो वाला है आर मेरे भाई, ऑर्थो वाला ये है R. A C two O, A C two O के साथ क्या हो जाएगा? Acylation, S N A R mechanism, तो यहां पे ये बनेगा। उसके बाद B R two C H three C double bond O H क्या हो जाएगा? Bromination. Para position is the most electron rich, E W G है ना हमारे पास, electron E R G electron donating group, E D G. Hydrolysis, hydrolysis से ये टूट जाएगा, तो हमारे पास बेसिकली aniline वापस आ गया, ताकि हम पॉलीब्रोमिनेशन अवॉइड कर सके, इसलिए ये करवाया गया। मैंने आपको बताया डिटेल में ये। उसके बाद N A N O two H C L क्या करेगा? डायोक्साइडाइजेशन। इथेनॉल हीट क्या करेगा? रिमूव कर देगा। तो मेरे भाई जो S बनेगा ये बनना चाहिए। S तक सभी का सही है या नहीं? S तक सभी का सही है या नहीं? आगे चलते हैं। फिर हमें बोला गया है S N H C L, S N H C L क्या करेगा? एन ओ टू को रिड्यूस करेगा, तो हमारे पास एन एच टू बन जाएगा विद मेटाब्रोमीन अभी तक। B R two H two excess, excess से क्या होगा? देखो पैरा पे लगेगा, और कौन से पोजीशंस एक्टिवेटेड है एन एच टू के लिए? ऑर्थो, ऑर्थो एवं पैरा पे हमने लगा दिया। मजा आ रहा है नहीं यार? देखो मजेदार क्वेश्चन। N A N O two H C L क्या करेगा? डायोक्साइडाइजेशन। H three P O two क्या करेगा? रिमूव कर देगा। तो मेरे भाई जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो ये बनेगा ऑप्शन डी। सही किया तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताना, अगर सही किया है तो you should be proud of yourself, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन देखो एग्जामिनेशन में आप सोचो, एग्जामिनेशन में सोचो, इतना बड़ा क्वेश्चन पहले देखो तो पहले ही हाथ में आ जाती है, है ना, ऐसा क्वेश्चन देख के। सही किया तो बहुत अच्छी बात है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। JEE Advanced 2019 का क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए।
क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, ठीक है, ट्राई करिए, आंसर बताता हूं मैं, ट्राई करिए, ट्राई करिए। ओके, पहले मैं आंसर बता रहा हूं, फिर आपको बताना है कि आपने सही किया है या नहीं किया है। तो जो इसका आंसर है that is that is four. अगर फोर निकाला है, very good, very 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 good. Okay देखिए, तो बी आर टू एक्सेस दिया गया है तो क्या बनेगा, ट्राइब्रोमिनेशन हो जाएगा। देखो ध्यान से, ये हो गया। N A N O two H C L क्या करेगा, ये हो जाएगा डायोक्साइडाइजेशन। CuCN KCN कहाँ पड़ा है, आज ही तो पड़ा है मेरे भाई, आज नहीं पड़ा है क्या, आज ही तो पड़ा है। तो यहाँ पे बन जाएगा CN। हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस से क्या होगा, CN का हाइड्रोलिसिस से क्या मिलता है, बहुत बार कर लिया है, बहुत बार, विद mechanism भी किया है, इनडायरेक्टली भी किया है, तो एसिड बनेगा। ग्रिग्नार्ड के टाइम से पढ़ा रहे हैं, ग्रिग्नार्ड के टाइम से पढ़ा रहे हैं। SOCl2 एवं पिरिडीन, तो जो COH है वो बन के आ जाएगा Cl। कौन सा mechanism, SN2 follow करता है। तो यहां तक सही बनाया सभी ने, नंबर क्यू। उसके बाद है ये ओलियम, ओलियम के साथ क्या होता है, सल्फोनेशन, ये हो जाएगा। NaOH एवं हीट एंड H plus, कौन सा mechanism है ये, phenol preparation, phenol preparation, O minus बनता है, फिर वो हाइड्रोलिसिस होके OH बन जाता है। कहाँ पढ़ाया है, पढ़ाया है मैंने इसी फिनॉल चैप्टर में पढ़ाया है, अल्कोहल फिनॉल ईथर में। फिर B R two C S two क्या बन जाएगा, मोनोब्रोमिनेशन है, एक्सेस में नहीं है ना, एक ही तो मोल है, तो बस यहाँ पे बन के जाएगा S। Advanced में मोल्स प्रॉपरली मेंशन होते, चिंता मत करिए, तो देख सकते हो ना, मेंशन किया कि एक्सेस, और जहां पे नहीं मेंशन किया मतलब एक बार और क्या। ओके, S सही है ना सभी का। अब चलते हैं आगे। S दिया गया है, S क्या था, ये था, उसको हम रिएक्ट करवा रहे हैं NaOH के साथ। ठीक है भाई, NaOH के साथ क्या होगा, एक एसिड बेस अच्छा है, ये हो जाएगा। फिर Q के साथ रिएक्ट किया, Q के साथ क्या होगा, Q के साथ क्या होगा, मैं इसको ऐसे लिखूं SNAE mechanism, और क्या होगा भाई, लेकिन निकल गया, तो T बन रहा है। और T के लिए पूछा गया है ब्रोमीन एटम्स कितने हैं, तो कितने हो जाएंगे, एक दो, तो मेरे भाई लिख लो। क्वेश्चन लंबा है लेकिन आसान। क्वेश्चन लंबा जरूर है वो मैं मान रहा हूँ, लेकिन आसान। लिख लीजिए प्लीज, अगर सही किया तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताना है इसको मैं सही किया नहीं। Question number twenty fifth for the day, JEE advance 2016, जिस साल हमने Advanced दिया था उस साल का क्वेश्चन है ये। इसका आंसर जो है सिंगल करेक्ट आपको मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है, ठीक है। देखते हैं किस किस का सही होता है, कमेंट सेक्शन में बताने का है, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास के अंदर। मेक श्योर आप वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को अगर अभी तक नहीं किया है। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, रिवाइज करके आइए, आंसर बताइए। ऑल द बेस्ट एवरीवन, जय हिंद, बाय।